एक अच्छा resume can make a difference कि आपको 6 लाग का package मिलेगा कि 20 लाग का package और ये अच्छा tailored resume हर job description के हिसाब से अलग-अलग और genuine ये कैसे बनाना है with the help of AI for free, easily, आसान भाषा में आज वो मैं आपको explain करूँगा हाई गाईज मेरा नाम है कृपेश आडवानी आप लोग देख रहे हैं अपस्किल AI हिंदी चैनल जहां पर I'll try to make AI as easy as possible for you जिसको आप लोग daily life में efficiently use कर पाओ बिना कुछ technical जागन के, easily, तो आज यहाँ पर हम लोग जैमिना यूज करेंगे, मेरे पास Gemini Pro है आपको भी Gemini Pro for free मिल सकता है उसके लिए बस आपका एक student ID होनी चाहिए अभी इंडिया में offer चल रहा है यह कैसे मिलेगा उसके लिए detailed guide आपको नीचे मिल जाएगी, वह ब्लॉग article पढ़ लेना, detailed video बना हुआ है हमारे shots पे, वो भी जाके देख लोगे, तो आपका काम यहाँ पर हो जाएगा, बट अगर pro version नहीं है, किसी reason से तो आपका free में भी यह work करेगा let's start with our resume, जो आपको सबसे पहला और important चीज चाहिए रहेगी, वो बनाने के लिए वो रहेगा आपका एक master database now, कुछ घपराना नहीं, कोई आपको यहाँ पर complex database नहीं create करना है, आपको जाने अपनी google sheets पे, google sheets पे we will have different details, कि आपकी personal details क्या है, वो आजाएगी, यहाँ पर हमने शर्मा जी के बेटे का example लिया है, तो रोवन शर्मा है, क्या age है, क्या location है, number, email, सारी basic details यहाँ पर आजाए आपने क्या क्या किये है, शर्मा जी की बेटे ने आपे जादा पढ़ाई नहीं करी है, बट जो भी education किया है, जो भी आपके छोटे सा छोटे degree है, diploma है, experience है, जो भी आपके formal education है, जिसका भी आपको certificate तक मिला है, कोई आपने online दिया, Udemy पर कोई course किया, उसके भी certificates अगर Then we will have skills, skills की उपर आपके कितनी proficiency है, जो भी आपने skills सीखी है, मानलो, canva में भी designing आती है, यहाँ पर cap cut भी यूज़ कर रहे है, video editing ले तो वो भी डालो cap cut, और इसको हम लोग कितना proficiency 3, अगर बहुत expert हो तो 5, नहीं हो तो 3, तो यह सारी छोटी छोटी detail भी आपको डालनी है अभी आपको जज़ नहीं करना है कि कौन सी मेरी अच्छे skill है, कौन सी भीकार skill है, जो भी बड़ी से बड़ी, छोटी से चोटी, प्रीमेर प्रो आता है, वो भी डालो, canva पर यूज़ कर रहे है, वो भी डालो, cap cut यूज़ कर रहे है, वो भी डालो, इंस्टाग्राम पर अगर कुछ आपने content writer हो, आपने कुछ लिखा, जो rank किया है कहीं पर, तो वो डालो, उस सब के proofs डालो, आपने कुछ design किया है, उस design से किसी का ad creative वगरे बना है, तो अगर आपने blog पर काम किया, blog के traffic बढ़ गई, तो वो mention करो, कौन सा blog था, उसका link डालो, किसी article पर काम किया उसके ranking बढ़ गई, किसी video पर काम किया, उसकी designing से, उसके CTR बढ़ गए, तो वो सारी चीज़े आपके portfolio and projects में आ जाएगा, and then work experience, work experience में जहाँ जहाँ काम किया है, वो सब यहाँ पर डालना है आपको, self-explanatory accomplishments, अगर आपने कुछ भी community works किये है, कहीं volunteering करी है, कुछ आपने organize किया है, तो वो सब यहाँ पर आपका achievements वाले section में आ जाएगा, achievements and awards, and in fact, अगर आपको कोई awards में ले हो, and then we have hobbies, hobbies में जो भी आपकी hobbies है, as, worse as, कि Netflix bingeing, अगर आप Netflix भी देख रहे हो, दिन भर, वो भी डाल दो, वो भी आपको काम में आएगा, कैसे, वो मैं आपको आगे explain अबर छोटी-छोटी और बेकार सी-बेकार सी, जो आपकी hobbies है, जो आप सोथ सकते हैं, कि यार, ये तो कोई hobby भी भी नहीं होती है, Netflix bingeing कोई hobby है क्या, दिन भर TV देख रहे हैं, ये कोई hobby है क्या, बर ठीक है, डालो उसको, वो भी आपके काम में आ सकता है, now, इसके basis पर, we are going to create our resume, इसके लिए हम लोग क्या prompt यूज करेंगे, ये रहा मेरा prompt, जहां पर मैंने कहा है कि यार, आप एक resume writer हो, and spreadsheet database के according, जो भी मैंने आपको database में आपको दे रहा हूँ, मुझे one page, ATS friendly, ATS क्या होता है, वो भी explain करता हूँ, ATS is actually terrible system, it is actually terrible, but the full form is application tracking system, तो अब ये ATS क्या है, if you are designing resume, आपको पता होना चाहिए, ATS क्या है, देखो, अगर कोई HR hire करता है, if you need a resume, जो आपकी job profile से match करें, तो वो directly जाता है, system पे वो डालता है, कि मुझे ये है चाहिए, उसके हिसाब से उसको resumes आ जाते है, वो filtration कौन करता है, वो manage करता है, ATS, जैसे मानलो, nocary.com पे कोई HR operation रहता है, पहला कोई आपको human being नहीं देखेगा, आपको AI automated software देखेगा, जो की AI भी नहीं है, क्योंकि it works horribly, ये अगर आपने दो columns बना के रखें, एक left में, एक right में, बहुत सारे लोग ऐसे resumes बनाते हैं, ये सही से नहीं पढ़ सकता है, left और right column में differentiate नहीं कर सकता है, it will read it in a bad way, tables में ये अच्छे से काम नहीं करता है, अगर आपने कुछ images include करिये, तब ये अच्छे से काम नहीं करेगा, तो ATS friendly अपना resume बनाना काफी important हो जाता है, तो you need to make a simple resume, as simple as this one, कि ATS filtration में उसको out नहीं किया जा सके, कि simple सा नाम लिख दिया, आपने आपने professional summary लिख दिया, technical skills work experience, projects, education, certification, that's it, यहाँ पर कोई table नहीं है, कोई images नहीं है, कोई left right column नहीं है, that's how you need to make ATS friendly resumes, so now coming back to our prompt, हमने ATS friendly resume उसके बोल दिया है, उसके बाद भी है, उसके बाद भी है, सैट के टीक है, हमने क्या क्या चीए, कैसे उसको और्गनाईज करना है, और यहाँ पर master resume spreadsheet data को हम ल हमने google sheets पर ही बनाया था, canvas, summit, तो अब हमारे पास एक ATS friendly resume में आ चुका है, जो भी हमारी professional skills थी, जो mean skills थी, जो भी important चीजे हैं, वो इसने हाँ पर include कर दिये, and अच्छे manner में include कर दिये, जैसे कि यहाँ पर explain, जो star method होता है, कि आप यह मत बताओ कि आपने क्या किया है, आप what we need is tailor made resumes for different job description, जब से पहले आप लोग अपने job descriptions को collect कर लो, जैसे यहाँ पर मैंने collect किया है, यह तीन job descriptions है, मुझे तीनों के लिए tailored resumes बना रहे है, different, different, एक copywriter की job है यहाँ पर, एक content writer की, SEO content writer की job है, and यहाँ पर एक simple content writer की job है, यह तीन resumes रहेंगे, and इसके तीन job descriptions ले मुझे तीन different resumes चाहिए, तो I'll again go back, अब आपस यहाँ पर जाओंगा, and this is going to be our prompt for tailored resume, यहाँ पर roll दे दिया हमने, हमने उसको task दे दिया, कि ठीक है नहीं, हमें each job description के यहाँ पर चाहिए, instructions दे दिया है, किस तरीके से लिखने है, क्या-क्या चीज़े यहाँ पर रहेगी, मैं कह रहा add some files, add from drive, here are rowan resume, and three job descriptions, sorry, rowan master resume, master database हम लोग attach करेंगे, और job description attach करेंगे, canvas on कर देंगे, and then we'll click submit, so अब यह क्या करेगा, अब जितने भी हमने इसको job descriptions दिये हैं, उसके हिसाब से आपको tailor-made customized resumes देगा, अब देखो, इसने तीनों को यहाँ पर analyze कर लिया, मुझे बता दिया किया, मेरे लिए सबसे अच्छी जो proper job रहेगी, वो SEO content writer के रहेगी, followed by copywriter, followed by content writer job, और यहाँ पर तीनों के लिए इसने मुझे resumes दे दिये हैं, this is my SEO content writer, अब देखना इसमें, नीचे जब मैं mention करूँँगा, मेरे projects के बारे में, मेरे skill set के बारे में, this is mostly going to related to, related to SEO, on page, off page SEO, long form content, जो यहाँ पर tools बताएं, वो href, semrush, यह सारी चीज़े हैं, यह सब मैंने main यहाँ पर highlight किया है, but जब मैं जाओंगा नीचे, I'll say, here copywriting वाले job का देखते हैं, copywriting पर क्या आगए skills, add copy, landing pages, email marketing, e-b testing, editing and proof reading, conversion optimization, यहाँ पर कभी मैंने on page, off page SEO का mention नहीं किया क्योंकि वो उनको चाहिए भी नहीं यह भी मुझे आता है, मुझे वो भी आता है, लेकिन मुझे जो recruiter है, उसको भो बताना है, जो धेखना चाहता है, समझ रहे हो? आपको अगर job चाहिए तो आपको वो चीजे बतानी है जो वो देख रहा है जो उसको चाहिए आपके पास हजारो skills है लेकिन उसको सिर्फ दो skills चाहिए तो वो हजारो skills हमारे जाएगी master database में जो उस recruiter को जो आपकी चाहिए कि यार ये मुझे skills चाहिए वो जाएगी किसके पास resume में आपके तो सारे resumes हमारे different बनेंगे depending कि job description में क्या है उसको क्या चाहिए और ऐसा भी नहीं है कि ये fake बन रहा है वो अपने हिसाब से नहीं दे रहा है हमने AI को prompting के हिसाब से database भी दिया है अपना सिफ prompt matter नहीं करता है आपका database भी काफी matter करता है तो हमने दोनों चीज़ उसको दिये database भी actually जो हमें आता है हमने सिफ वही लिखा है हम कुछ fake नहीं कर रहे है and we are making the job easier for us and even for the person who is looking to employers अब मान लो जैसे ये मैंने दिया है वैसे ही I can give a lot of JDs जैसे यहाँ पर मैंने एक sheet भी बनाई हुई है this is अपर करीबन 13 job descriptions है जो मुझे मिले हैं online जिसको लगता है कि याँ मैं apply कर सकता हूँ उसमें फिर मैंने जेमिनाय को कहा कि दोनों again मैंने आपर दोनों update कर दिया database भी दे दिया और अपनी google sheets भी दे दी JD वाली उसके बाद उसको का कि analyze करो और rank भी कर दो है कि मुझे बता दो कि 13 में से कौन सी अच्छी है तो इसने यहाँ पर rank भी कर दिया यह देखो पहले SEO specialist, content writer, फिर e-commerce फिर again यहाँ पर सब के मेरे पास resumes आज चुके हैं और यहाँ पर cover letter भी आ चुका है और देखो यह customize है यहाँ पर एक copywriter का roll है adspark में तो यहाँ पर जो आप लोग स्किल्स देखो कि वो अलग है यहाँ पर जो professional experience है वो अलग रहेगा वो थोड़ा सा different way में बताएगा कि ठीक है ने 25% higher CTR आया मेरी वज़े से organic growth नहीं बोलेंगे उसको CTR बोलेंगे A-B testing करी हम लोगों ने and जब यहाँ पर मैं जाओँ वा link building के लिए तो यहाँ पर आ जाएगा कि off page strategies मैंने करी है इसमें कोछ जूट नहीं है यह सब आपको पता है बट हम लोग उसको highlight होई कर रहे है जो वो सुनना चाहता है तो अब हमारे यहाँ पर customized resumes बन चुके हैं हर job के लिए हमें पता चल चुका है कि हमारे लिए कौन सी job अच्छी है next step यह भी रहेगा कि आपके पास good portfolio website भी हो वो भी आपके लिए Gemini ही बना देगा अगर मुझे इसको कुछ अच्छे बताना है मैं आपर अपनी website को include कर सकता हूँ website को include करने के लिए मैं ऐसी website HTML में बनवा सकता हूँ तो अब quickly अपने resume के हिसाब से हम लोग हमारी एक portfolio website भी बना लेंगे तो अब मान लेते हैं कि मुझे यह वाला हमने उसको दिया था JD now content writer की job शर्मा जी की लगी थी SEO content writer this is the job जो मुझे यहाँ पर सबसे अच्छे लगी है और इसकी के हिसाब से मैं अपना एक portfolio website भी बनाना चाहता हूँ तो मैं इसको पुरा यहाँ पर copy कर लूँगा और मैंने आपर एक prompt दिया है Gemini को कि आप expert web designer हो आपको यहाँ पर analyze करना है my resume और career data और यहाँ पर मैंने basic details दे दिया अब here's my latest resume यहाँ पर आपको अपना resume copy paste कर देना है और यहाँ पर हम लोग हमारा master data भी add कर देने है ताकि उसको लगे है कि कुछ important चीज़े add करनी है तो add कर ले master data canvas enter कर देना है canvas पर ही आपकी web designing होगी submit अब यह आपके लिए code करेगा एक बढ़िया सी html website आपको बना के देदेगा और जो भी मैं prompts बता रहा हूँ यह सब आपको freely available मिल जाएंगे नीचे एक link रहेगा उस link पे click करना हमारे blog पर पहुँच जाओगे आप लोग वहाँ पर आपको यह सारे step by step guide और prompts फॉफरी मिल जाएंगे and here is our website ready हो चुकी है कुझ इस तरीके से दिख रही है about me, my professional story यहाँ पर हम लोग उससे photo भी add करवा सकते है skills and expertise project and portfolios nice, यहाँ पर भी हम लोग उससे images add करवा सकते है let's connect create यह तो मेरी वाली से भी अच्छी दिख रही है जो मैंने यहाँ पर बना कर रखी है यह सची दिख रही है यह देखो यह देखो, nice तर एक बार आपके पास यह आज है उसके आदे, you can just share this इसका code आप लोग यहाँ पर आपको इसका code मिल जाएगा if you want to host it somewhere उसको host भी कर सकते हो थोड़ा जादा technical हो जाएगा तो मैं उस पर नहीं जाऊँगा but easy thing is कि इसको यहाँ पर you can share it यह आपके पास आपकी website का link आ जाएगा इसको customize करना है तो आपको इसको कहीं host करना पड़ा but this is your link इसको कहीं भी कोई भी open कर सकता है यह आ चुकी है continue and this is your portfolio website this looks good images भी वो add कर देगा images में कोई issue नहीं है उसके लिए एक और आप लोग प्राम्ट होगे but I'll just need to give you the idea कि कैसे यह काम करता है कैसे आपको इसका use करना है then again इस वीडियो को जौदा complex नहीं करना है तो you can skip this part main था इसका resumes बनाना resumes बनाना मैंने आपको सिखा दिया है tailor made, ATS friendly main चीज हमेशा याद रखना अपने master database को हर महीने update करते रहना जो भी आपकी चीजे नहीं नहीं add होती जाए न इसमें update करना मत बूलना इसके साब से आपके बढ़िया बढ़िया resumes बनते रहेंगे और एक बात याद रखना कि आप AI सिफ prompting के उपर base नहीं है AI prompting plus data that you feed उसके basis पर वो आपका output देगा और ऐसे ही interesting AI videos ले अपस्केल AI को subscribe करना मत बूलना बहुत सारी याँ पर और भी interesting videos अभी आने बाले हैं So that is it from my side I'll see you guys in the next one Goodbye